बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में Chapter 3 के MCQs देखेंगे, जिसमें सबसे पहले हमारे पास MCQs है Newton first law of motion is valid only in the absence of, कि न्यूटन का जो पहला कानून है किसकी गैर मौजूदगी में बिल्कुल दुरुस्त है, वैलिड है, तो वो होता है हमारे पास नेट फोर्स। क्यों? क्योंकि न्यूटन ने हमें ये बताया था अगर कोई चीज़ पड़ी है तो वो पड़ी ही रहेगी, और अगर कोई चीज़ मूव कर रही है तो वो मूव ही करती रहेगी। कब तक? जब तक इसके ऊपर फोर्स नहीं लगेगी। मतलब जब तक फोर्स गायब है तो न्यूटन का कानून बता रहा है कोई चीज़ पड़ी है तो पड़ी रहेगी, मूव कर रही है तो मूव करती रहेगी। तो राइट ऑप्शन है नेट फोर्स। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट बताया जा रहा है हमें इनर्शिया डिपेंड अपॉन, तो ये बहुत आसान है, इनर्शिया डिपेंड करता है मैस के ऊपर, जितना किसी बॉडी का मैस ज़्यादा होता है उसका इनर्शिया उतना ही ज़्यादा होता है। नेक्स्ट देखते हैं, अब boy jump out of a moving bus there is a danger for him fall. तो यहाँ पे देखते हैं उसके लिए क्या होगा। मान लें कि एक इस तरह से गाड़ी जा रही है और एक लड़का उस चलती हुई गाड़ी में से छलांग लगा देता है, तो हमने बताना है कि उसके लिए कौन सा खतरनाक है। देखें अगर गाड़ी इस तरफ मूव कर रही है तो लड़का भी जिस तरफ गाड़ी मूव कर रही है गाड़ी के अंदर ही मूव करता है, तो ये तो कोई मसला नहीं है। लेकिन अवे फ्रॉम द बस, अगर वो बस से दूर भी गिरता है तो फिर भी उसके लिए मसला नहीं है। मसला यह है कि जिस तरफ गाड़ी मूव कर रही है वो जब जंप लगाता है तो वो भी उसी डायरेक्शन में जंप लगाता है। डेफिनेटली जितनी गाड़ी के अंदर स्पीड होगी उस लड़के के अंदर भी उतनी ही स्पीड होगी, तो हो सकता है जैसे ही वो थोड़ा सा आगे जाए गाड़ी उसके उस वो गाड़ी के साथ टकरा जाए। डेफिनेटली वो इधर आएगा, गाड़ी ने भी आगे जाना है, तो वो दोनों टकरा सकते हैं, ये खतरनाक काम है। लेकिन अगर ऑपोजिट जाता है, मतलब गाड़ी इस तरफ जा रही है, लड़का इस तरफ छलांग लगाता है, तो देखिए वो बाहर निकलेगा तो जब तक उसने गाड़ी के साथ टकराना है तब तक गाड़ी आगे निकल जाएगी। तो मोस्ट डेंजरस जो उसके लिए पोज होगा वो ये है कि वो गाड़ी की डायरेक्शन में मूव करे। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट इसमें बताया जा रहा है a steering is a stretch, a string is a stretch by two equal and opposite force 10 newton each, the tension is the string is. यहाँ पे देखें, यहाँ पे हम बताएंगे उसके अंदर फोर्स लग रही है 10 न्यूटन, तो फिर 10 न्यूटन ही आंसर होगा। कैसे? यहाँ देखें कि ये पुली है, जब ये वाला मैस जो है नीचे, नीचे की तरफ आएगा तो रस्सी में जो स्ट्रिंग है, रस्सी में जो, सॉरी, रस्सी में जो टेंशन है वो 10 न्यूटन है। जैसे ही देखें अगर ये मैस 10 न्यूटन की टेंशन इस रस्सी में पैदा कर रहा है तो सेम उसी टाइम जब ये नीचे की तरफ आएगा ये रस्सी ऊपर की तरफ जाएगी, तो इसमें भी जो टे-, टेंशन होगी वो 10 न्यूटन होगी। तो देखें डायरेक्शन तो दोनों की ऑपोजिट है, एक में ऊपर की तरफ टेंशन है और एक में नीचे की तरफ टेंशन है, तो डायरेक्शन तो समझ आ गई ऑपोजिट है। लेकिन सर कुछ लोग कहते हैं जी 10 प्लस 10 करेंगे तो हमारे पास 20 आ जाएगा। भाई 20 कैसे आएगा? देखें उस हिसाब से तो अगर देखें कोई चीज़ ऊपर की तरफ जा रही है कुछ नीचे की तरफ जा रही है तो 10 माइनस 10 करना चाहिए, तो 0 आ जाना चाहिए फिर आंसर। तो अगर 0 होगा तो फिर रस्सी में टेंशन कहाँ से आ गई? तो लिहाजा एक समझने वाली बात यहाँ पे यही है कि जब ये नीचे की तरफ मूव करेगा, जितनी फोर्स से इसने नीचे की तरफ मूव करना है, जितनी टेंशन से इसने नीचे की तरफ मूव करना है, उतनी ही टेंशन से वो ऊपर की तरफ मूव करेगा। सो जितनी टेंशन यहाँ लग रही है उतनी ही यहाँ लगेगी। राइट ऑप्शन है हमारे पास 10 न्यूटन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमें बताया जा रहा है the mass of a body, किसी भी बॉडी का जो मैस होता है डिक्रीज व्हेन एक्सेलरेटेड नहीं, मैस तो मैस के ऊपर तो कोई फर्क पड़ता ही नहीं, ना वो इंक्रीज होता है ना वो डिक्रीज होता है, decrease when moving with high velocity नहीं। मैस एक ऐसी चीज है उसको कहीं भी ले जाओ वो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो ऊपर वाले में से कोई भी ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट क्या बताया जा रहा है, the body of mass M one and M two attach to the end of a inextensible string passing over a frictionless pulley such that both moving vertically. थोड़ी देर पहले मैंने आपको डायग्राम दिखाई थी जिसमें दोनों ऑब्जेक्ट वर्टिकली नीचे की तरफ मूव कर रहे हैं, तो वहां पे आपने जाके उसका एक्सीलेशन का बुक से फार्मूला देखोगे तो आपको ये मिल जाएगा कुछ इस तरह से। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट क्या बताया जा रहा है, which of the following is the unit of momentum. इसको आपने जरा समझना है। देखें इसका वैसे तो आंसर है एन एस, मैं आपको आंसर बता देता हूं, लेकिन इसको साबित करते हैं। देखें जो मोमेंटम होता है वो होता है P is equal M V. अब एम का जो यूनिट होता है वो होता है के जी, तो मैंने के जी लिख दिया। जो वी होता है उसका यूनिट होता है मीटर पर सेकंड, तो मैंने मीटर पर सेकंड लिख दिया। तो मोमेंटम का फिर यूनिट हुआ किलोग्राम मीटर पर सेकंड। तो इस चारों ऑप्शन में कहीं भी उसने नहीं था दिया किलोग्राम मीटर पर सेकंड। फिर हमने क्या किया, यहां पे अगर लिखें kilogram metre per second square, देखें यहां माइनस वन है, मैंने यहां टू लिख दिया। अब यहां पे एस अपने पास से लगाया, क्यों, ये जो माइनस टू है इसकी अब एस की वैल्यू कोई नहीं है तो इसकी प्लस वन होगी। अब प्लस वन जब माइनस टू में से आप निकालोगे तो दोबारा क्या बन जाएगा, किलोग्राम मीटर पर सेकंड। अच्छा इसका फायदा क्या हुआ, ये जो kilogram metre per second square है ना, ये न्यूटन के इक्वल है। इसका मतलब ये हुआ न्यूटन के साथ अगर आप सेकंड लगा देते हो तो दोबारा से वो वैल्यू कुछ इस तरह से आपके पास बन जाएगी वही। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ये दोनों सेम सेम है, लिहाजा न्यूटन सेकंड भी किलोग्राम मीटर पर सेकंड के ही इक्वल होता है, इसलिए राइट ऑप्शन हमारे पास ये है। नेक्स्ट अगर देखें, नेक्स्ट क्या बताया जा रहा है, When horse pull a cart the action is on the, जब घोड़ा गाड़ी को खींचता है तो एक्शन किसके ऊपर होगा। अब इसमें बहुत ही कंफ्यूजन है, कुछ लोग कहते हैं अर्थ है, कुछ कहते हैं अर्थ एंड कार्ट है, लेकिन मैं ये समझता हूं कि जब ये घोड़ा मूव कर रहा है तो आप देखें सबसे पहले वो किसके ऊपर एक्शन लगा रहा है, किसके ऊपर फोर्स लगा रहा है, तो वो फोर्स लगा रहा है अर्थ के ऊपर। तो when horse pull a cart, जब वो इसको देखे खींच रहा है तो एक्शन इज ऑन द, तो एक्शन किसके ऊपर लगा रहा है, तो जमीन, तो राइट ऑप्शन अर्थ है। लेकिन अगर आपको देखें, मैं गूगल से भी सर्च किया था तो गूगल भी यही बता रहा है कि राइट ऑप्शन अर्थ है, आप खुद भी जाके सर्च कर सकते हो।
तो राइट ऑप्शन अर्थ है, नो डाउट बाद में कार्ट के ऊपर भी लग रहा है, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी क्या है यहाँ पे अर्थ है। नेक्स्ट हम देखते हैं, देखिए एक बात याद रखिएगा, लॉजिक अर्थ एंड कार्ट वाले भी आपको दे देंगे और आपको कार्ट वाले भी और अर्थ वाले भी आपको लॉजिक दे देंगे। तो लॉजिक से आपको कुछ सारे ही आपको समझा देंगे ये सही है ये सही है। तो गूगल क्या बता रहा है, आपकी बुक क्या बता रही है, वो आपको फॉलो करना है। नेक्स्ट अगर हम देखें, नेक्स्ट क्या बताया जा रहा है, which of the following material lower friction when push between metal plate. अगर आपने दो प्लेट जो मूव कर रही हैं उनमें जो फ्रिक्शन है उसको कम करना है तो किसको यूज करोगे, आप यूज करोगे ऑयल को। इस तरह दो प्लेट मूव कर रही हैं, उनके दरमियान अगर आप ऑयल रखोगे तो उनकी फ्रिक्शन क्या हो जाएगी, कम। होप सो बच्चे आपको समझ आई है। मैंने वैसे कोशिश की है कि साथ में थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन भी करता जाऊं, फिर भी अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं है, अगर समझ नहीं आई तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको उसका आंसर दूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।